क्या कर्मों का फल हम सभी को भोगना ही पड़ता है? क्या कभी ऐसा हो सकता है कि कोई व्यक्ति अपने किए गए अपराधों का सामना अपने कर्मों से करे? Mahabharat के कुछ ऐसे अनसुने रहस्यों से भरे संवाद हैं जो न केवल उस समय के पात्रों के लिए महत्वपूर्ण थे, बल्कि हमें भी जीवन के गहरे सबक सिखाते हैं। आज हम बात करेंगे एक ऐसे संवाद के बारे में जो द्रौपदी और कर्ण के बीच हुआ था और जो Mahabharat के सबसे गहरे अर्थों को उजागर करता है। दोस्तों, Mahabharat का युद्ध जिसने भारतवर्ष को खून और क्रोध से सनी भूमि बना दिया, कुछ घटनाएं ऐसी घटीं जो उस महायुद्ध की भूमि को तैयार कर रही थीं। द्रौपदी का चीरहरण Mahabharat की सबसे पीड़ादायक घटनाओं में से एक थी। एक सभा में जहां विद्वानों और नीतिज्ञों की उपस्थिति थी, वहां द्रौपदी का ऐसा अपमान हुआ जिसने संपूर्ण स्त्री जाति को झकझोर कर रख दिया। उस अपमान की स्मृति द्रौपदी के हृदय में क्रोध और पीड़ा के रूप में अमिट हो चुकी थी। लेकिन भीष्म, द्रोण और विदुर जैसे महान पुरुष भी चुप रहे। उस दिन जब दुशासन ने द्रौपदी के वस्त्र उतारने का प्रयास किया तो भगवान कृष्ण ने उसके सतीत्व की रक्षा की, परंतु उस अपमान की आग में द्रौपदी जल रही थी। दोस्तों, कहा जाता है कि एक बार कुंती ने अपने युवावस्था में सूर्य से वरदान मांगकर कर्ण को जन्म दिया, लेकिन यह वरदान उनके लिए श्राप बन गया। एक अविवाहित मां होने के नाते उन्होंने नवजात शिशु को एक टोकरी में रखकर नदी में प्रवाहित कर दिया। क्या यह एक मां की मजबूरी थी या नियति का खेल? कर्ण का जीवन उस नदी के प्रवाह के साथ संघर्ष और अपमान की ओर बढ़ा। दूसरी ओर द्रौपदी, एक ऐसी नारी जिसका जन्म स्वयं अग्नि से हुआ, जिसे यज्ञसेनी कहा गया। क्या द्रौपदी का जन्म भी केवल एक उद्देश्य के लिए हुआ था? अब सोचिए दोस्तों, जब द्रौपदी का चीरहरण हुआ और पूरा सभा मौन थी, तो क्या वह केवल कौरवों का पाप था, या उस सभा में मौजूद हर व्यक्ति, चाहे वह Pandav हो या कर्ण, कहीं न कहीं इस पाप के सहभागी थे? दूसरी तरफ द्रौपदी, जो हमेशा अपने न्याय के लिए लड़ी, क्या उसे कभी न्याय मिला? क्या वह कर्ण को उसके कर्मों के लिए माफ कर पाई? कर्ण ने अपने जीवन में जो भी चुना वह उसके कर्मों का परिणाम था। उन्होंने अधर्म का साथ दिया, लेकिन अपने धर्म से विमुख नहीं हुए। दूसरी तरफ द्रौपदी ने हमेशा न्याय और सच्चाई का साथ दिया, लेकिन फिर भी उनके जीवन में अनेकों कष्ट आए। एक दिन जब Pandav भोजन की तलाश में दूर गए हुए थे, द्रौपदी अपने दैनिक कार्यों में व्यस्त थी। पानी की गागर लिए वह जंगल की एक पगडंडी पर चल रही थी। उसकी आंखें अपमान और क्रोध से भरी थीं, परंतु वह अपने मार्ग पर दृढ़ थी। अचानक एक विशाल रथ धूल उड़ाता हुआ सामने से आता दिखाई दिया। रथ का स्वरूप भव्य था, परंतु द्रौपदी के मन में भय और आशंका ने जन्म लिया। रथ रुक गया। उसमें से उतरने वाला कोई और नहीं, बल्कि वही कर्ण था जिसने द्रौपदी को वेश्या कहकर अपमानित किया था।
कर्ण के शब्द आज भी द्रौपदी के कानों में गूंज रहे थे। वह रुक गई, परंतु उसकी आंखों में नफरत की ज्वाला भड़क रही थी। कर्ण ने विनम्र स्वर में कहा, प्रणाम देवी। द्रौपदी क्रोध से बोली, मुझे एक सूतपुत्र का प्रणाम स्वीकार नहीं। तू यहां क्यों आया है? क्या तुझे अपने प्राणों का भय नहीं? मेरे पति तुझे देखते ही मार डालेंगे। कर्ण ने सिर झुकाकर उत्तर दिया, मैं युद्ध करने नहीं आया हूं। मैं तो उन अपशब्दों के लिए क्षमा मांगने आया हूं जो मैंने सभा में आपके लिए कहे थे। मैं उस दिन अपराधी था और आज पश्चाताप की अग्नि में जल रहा हूं। द्रौपदी ने तीखे स्वर में कहा, तुझे पता नहीं, सबसे गहरे घाव शब्दों से ही लगते हैं। तेरे शब्दों ने मेरा अपमान किया और तेरा अपराध क्षमा योग्य नहीं। कर्ण ने द्रौपदी से कहा, देवी, मैं जानता हूं कि मेरे अपराध का दंड केवल मृत्यु है। यदि मेरे प्राण मेरे अधीन होते तो मैं अपना शीश काटकर आपके चरणों में अर्पित कर देता। द्रौपदी ने कठोर स्वर में उत्तर दिया, तेरे प्राण अब मेरे लिए महत्वहीन हैं। तेरा कटा शीश इस धरती को अपवित्र करेगा। तेरा अंत मेरे पति Arjuna के हाथों ही होगा। कर्ण ने विनम्रता से कहा, आपका क्रोध उचित है, मैं आपकी पीड़ा समझता हूं, परंतु मेरे जीवन की डोर दुर्योधन के प्रति मेरी वफादारी से बंधी है। द्रौपदी ने अपनी दृष्टि कर्ण पर टिकाई और कहा, तू वही बोलता है जो कायरों का समूह बोलता है। क्षमा का स्वांग रचने की आवश्यकता नहीं। मैं तुझे कभी क्षमा नहीं करूंगी। कर्ण ने सिर झुका लिया। उसके शब्दों में पश्चाताप था, परंतु द्रौपदी का हृदय उस दिन के अपमान और पीड़ा से कठोर हो चुका था। वह बिना कर्ण की ओर देखे आगे बढ़ गई। उस दिन कर्ण वहीं खड़ा रहा, द्रौपदी के शब्दों का बोझ अपने हृदय पर लिए। वह जानता था कि उसने जो अपराध किया उसका प्रायश्चित संभव नहीं। इस घटना ने Mahabharat के युद्ध को और भी निकट ला दिया। द्रौपदी के अपमान का बदला और Pandav ओं के साथ हुए अन्याय का न्याय उस महान युद्ध का कारण बना। लेकिन क्या यह युद्ध केवल सत्ता का संघर्ष था या उस अपमान का प्रतिशोध जो एक स्त्री ने सहा था? द्रौपदी के उस क्रोध और पीड़ा ने इतिहास रच दिया। उसका संकल्प और उसका संघर्ष नारी शक्ति का प्रतीक बन गया। यह संवाद हमें यह सिखाता है कि कर्मों का फल हर किसी को भोगना ही पड़ता है। चाहे हम किसी भी स्थिति में हों, हमें अपने कर्मों का फल जरूर मिलता है। कर्ण को अपने गलत शब्दों का फल अंत में भुगतना ही पड़ा और द्रौपदी ने यह साफ किया कि जिनके कर्म गलत होते हैं उनका अंत निश्चित होता है। उम्मीद है दोस्तों, आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।